हवाई सफर के लिए आप एरपोर्ट जाते हैं और हवाई जहाद में सवार होकर आस्मानी सहर पर निकल जाते हैं मगर एरपोर्ट तक जाने को आप अपने शहर की सडकों पर ही दोड लगाने को मजबूर हो जाते हैं और जिस शहर की सड़के ही तबाह हों तो वहां हवा के मुसाफिरों को जमीन दर्थ पहुत अरपाते हैं हजारों करोड के स्मार्ट सिडी प्रोजेक्ट वाले शहर बरेली में एरपोर्ट तक जाने वाला पिली बीत रोट कितना कस्ट कारी है आईए इस कड़वी हकीकत से अपनी डवल इंजन वाली सरकार को रूबरू कराते हैं बारिश में तूटी सड़कों को तुरंट दुरूस्त करने के मुख्य मंत्री के आदेश निड़देशों को अफसर कैसे हवा में उड़ाते हैं बरेली की यह जमीनी सच्चाई हम बगेर लाग लपेट के आपको दिखाते हैं यह रोड एरपोर्ट को बाई पास से कनेक्ट करती है और शेहर की मुख्य सड़कों में से एक है आप ज़रा इसका अब लोकन कीजिए जाई जालीजिए कितनी सुन्दर स्थिती में है आप कह सकते हैं कि शहर की एक एंट्री है जो पीलीवीत रोड से शहर में लोग एंटर करते हैं उन्हें इसी सड़क से बुजरना पड़ता है तो इस समय सड़क में आप देख सकते हैं बेशुमार गड़े हैं और इस्पेशली जो टू वीलर्स हैं वो लोग बार-बार इसमें गिरके चोटिल हो रहे हैं अभी मेरे सामने ही बाइक सवार गिर गए थे बैँ उसे शूट नहीं कर पाया इस्तित्य दैनी है रोडों की एरपोर्ट के सामने ट्रकों का भी भारी जमावडा रहता है जिससे यात्रियों को बिल्कुल असुविदा होती है और योगी जी ने अभी जल्दी में ही आदेश निर्गत किये संपूर्ण प्रदेश में कि सारी जितने भी गड़े हैं सड़कों पर उन्हें भरा जाए और पूरे प्रदेश की सड़कों को गड़ा मुक्त किया जाए लेकिन अभी तक कोई प्रभावी कारवाई नहीं हो पा रही उसकी वजह क्या है यह एरपोर्ट है आप देख सकते हैं और एरपोर्ट के सामने ही देखिए ट्रक पार्क हुए हैं यह सामने की सड़क पर ही आपको गड़े मिल जाएंगे यह गड़े में जाकर दिखाता हूँ मैं यह देखिए यह गड़े विलकुल एरपोर्ट के सामने है अब यह जो सड़क है यह शहर से एरपोर्ट आ रही है क्योंकि अब हम एरपोर्ट से शहर की तरफ जा रहे है इसमें भी आप देखिए भरभूर गड़े है और ऐसे लग ख़दान में प्रवेश कर गए है क्योंकि बहुत डस्ट भी उड़ती है और गड़ों और डस्ट का सावंजस से मिलकर एक अद्बुत दर्श्य उत्पन कर देता है अब देखिए भरभूर गड़े इस सड़क पर आपको मिलेंगे और इस सड़क आपको चांद की सतहसा अहसास करा देगी यह देखिए एक गड़े बचाना मुश्किल है गाड़ियों में चलते हुए इतने गड़े हैं इस सड़क पर पर प्वड विभाग आपको दिन में ही यहाँ पर चांद तारे दिखा देगा अब देखिए चांद की सतह का एसास प्रत्वी पर हो जाए तो इससे बहतर क्या हो सकता है